हेलो एवरीवन, एक बार फिर से आपका स्वागत है हमारे इस चैनल पे, जहाँ पे आज हम आपके लिए लेकर के आए हैं CAPITAL EXPENDITURE का एक टॉपिक। हमने रेवेन्यू EXPENDITURE का भी वीडियो कवर कर लिया है, हो सकता है इससे पहले वही आ जाए या फिर इसके बाद आ जाए, तो दोनों टॉपिक्स आप जो है ज़रूर समझिएगा। ऐसा मैं क्यों कह रही हूँ, देखिए एग्जाम में जो आपका क्वेश्चन आएगा वो किस तरीके का आएगा, या तो आपसे जो है दोनों का मतलब जाना जाना जाएगा कि भैया दोनों बताओ क्या है रेवेन्यू EXPENDITURE, क्या है आपके जो है CAPITAL EXPENDITURE। दूसरा आपका क्वेश्चन बन सकता है कि इन दोनों के बीच का डिफरेंस बताइए, डिफरेंशिएट कीजिए। तीसरा मोस्ट इंपॉर्टेंट जिसके चांसेस ज़्यादा हैं वो आपका बन सकता है एक केस स्टडी का क्वेश्चन, जहाँ पे तीन से चार आपसे जो है ऑप्शंस दे दिए जाएँगे। ऑप्शंस कह लीजिए या फिर आपको केस स्टडी दे दी जाएगी कि किसी व्यक्ति ने एक बिजनेस स्टार्ट किया, उसमें ये ये एक्सपेंसेस हुए हैं, बताइए कि कौन सा EXPENDITURE आपका जो है CAPITAL EXPENDITURE है और कौन सा रेवेन्यू के नेचर का EXPENDITURE है। So in that situation what you need to know is you आपको जो है पूरा ये कॉन्सेप्ट समझना बड़ा ज़रूरी होगा, अदरवाइज आप वो केस स्टडी का क्वेश्चन कवर अप नहीं कर पाएँगे। सो, उस लिहाज से आपको जो है ये दोनों टॉपिक्स क्लियर होने ज़रूरी हैं। तो चलिए अब एक मिनट मैंने आपको पूरा बता दिया किस तरीके से एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है और क्यों ये इंपॉर्टेंट है। अब बात करते हैं आपके CAPITAL EXPENDITURE की। देखिए आप अपने डेली रूटीन में, ठीक है, डेली रूटीन में बिजनेस में जब भी आप देखोगे तो आप बहुत सारे खर्चे करते हो। अब बिजनेस के नज़रिए से देखें तो बिजनेस में कितने सारे खर्चे होते हैं। कभी फिक्स्ड एसेट आ रहा है, कभी छोटी मोटी स्टेशनरी आ रही है, कभी चाय पानी का खर्चा हो रहा है, कभी फर्नीचर आ रहा है, कभी लैपटॉप आ रहा है, कभी उसके सॉफ्टवेयर्स आ रहे हैं, कभी माल आ रहा है जिसको आप जो है दोबारा से जो है उसको फिनिश प्रोडक्ट में बदल के मार्केट में बेचोगे, और अगर ट्रेडिंग कर रहे हो तो माल आ रहा है और उसको एज इट इज़ जो है बाहर मार्केट में बेचोगे। सो यहाँ पे बहुत सारे एक्सपेंडिचर्स किए जाते हैं एक बिजनेस के अंदर। अब ये सारे EXPENDITURE जो बिजनेस के अंदर किए जा रहे हैं, इसको जो मेन दो तरीके के EXPENDITURE बनते हैं वो एक आपका बनता है कैपिटल और दूसरा बनता है रेवेन्यू। अब जो खर्चे आपने किए हैं अगर आप उनको ध्यान से देखोगे तो उसमें से कुछ खर्चे ऐसे होते हैं जो कि कंज्यूमेबल होते हैं, कंज्यूमेबल होते हैं और एक शॉर्ट टर्म पीरियड में आप उसको ख़त्म कर दोगे। जैसे ये कैलकुलेटर है, ये मैं लेकर के आई, ये कैलकुलेटर लेकर के आई, हो सकता है अकाउंट्स वाले तो वैसे ही खटक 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 चलाते हैं तो कितना भी बढ़िया दे दो उनसे जो है साल भर के अंदर वो ख़राब कर ही देंगे। सो ये ऐसा खर्चा है जिसको आप जो है आप अपने शॉर्टर टाइम पीरियड में ख़त्म कर दोगे। ये पेंसिल लेकर के आए, ये कितने दिन, चार दिन, पाँच दिन, चार हफ्ता, पाँच हफ्ता चल जाएगी और ये ख़त्म हो जाएगी। यानी ये सारे प्रोडक्ट्स कंज्यूमेबल हैं, ये सारी चीज़ें, ये सारे जो खर्चे आपने किए हैं ये कंज्यूमेबल हैं जिसको आप शॉर्टर पीरियड में निपटा लोगे या इसका जो बेनिफिट आपको मिलने वाला है वो एक शॉर्ट पीरियड में मिलने वाला है। वही आपने एक बहुत बड़ी मशीनरी ले ली। अब मशीनरी ऐसा तो नहीं है चार महीने पाँच महीने तक ही चलेगी, चार साल, पाँच साल, चालीस साल, पचास साल ऐसे चलती है। अब मशीनी मशीनों की जो वैल्यू होती है, जो उनका लाइफ साइकिल होता है या फिर जो लाइफ वो बिताते हैं, एक फर्नीचर या फिर जो है एक मशीनरी, वो एक लॉन्ग टर्म होता है। तो ये ऐसे प्रोडक्ट्स हैं जिसको हम ड्यूरेबल प्रोडक्ट्स कहते हैं और इसका फ़ायदा कंपनी जो है लॉन्ग टर्म तक उठाती है। More normally you can say more than one year जो है इसका फ़ायदा कंपनी को मिलता है। सो, इस तरीके के खर्चे जो कि आपने ऐसे प्रोडक्ट्स पे या ऐसी जगह पे किए हैं जिसका फ़ायदा बिजनेस को एक साल से ज़्यादा के लिए मिलने वाला है, वो सारे खर्चे आपके जो है यहाँ पे CAPITAL EXPENDITURE कहलाए जाते हैं। I hope the concept is clear. अब थोड़ा सा इसको बुकिश लैंग्वेज में पढ़ते हैं और आगे समझते हैं। जब आप अपने EXPENDITURE करते हो एवरी डे बहुत ही सारे आपके जो है वेरियस आइटम्स पे, तो उसमें से कुछ आपके कंज्यूमेबल होते हैं, कुछ आपके ड्यूरेबल्स होते हैं। जिसका बेनिफिट EXPENDITURE का, जिस EXPENDITURE का बेनिफिट आपका जो है कंज्यूमेबल है और वो जो है एक शॉर्टर पीरियड के लिए आपको मिला है, तो वो आपकी होते हैं रेवेन्यू EXPENDITURE. वहीं इन केस ऑफ ड्यूरेबल, जैसे कि फर्नीचर हो गया, यूटेंसिल्स हो गया या अदर चीज़ें हो गई जिसका आपको बेनिफिट लॉन्ग टर्म के लिए मिलने वाला है या जिसको आप स्प्रेड कर सकते हो नंबर ऑफ ईयर्स में, वो आपके कहलाए जाते हैं CAPITAL EXPENDITURE. ठीक है, जब बेनिफिट आपका एक EXPENDITURE का जो है वो एग्जॉस्ट नहीं होगा सेम ईयर में या फिर जो है बहुत सारे ईयर में आप उसको लेकर के चलोगे, which, which it is incurred but it is available over a number of year is considered as CAPITAL EXPENDITURE. यानी कि ऐसा खर्चा, ऐसा खर्चा जिससे आपको जो बेनिफिट डिराइव्ड हो रहा है वो आप सेम ईयर में एग्जॉस्ट नहीं करने वाले हो, बल्कि इसका <clears throat> फ़ायदा आपको आने वाले कई सालों तक मिलने वाला है, तो वो आपका कहलाया जाता है CAPITAL EXPENDITURE. ओके, नाउ कोई भी EXPENDITURE जो कि आपने आपका जो है रिजल्ट होता है कि भाई न्यू फिक्स्ड एसेट। अब देखो ठीक है, ये समझ आ गया कि जो लंबे टाइम पीरियड के लिए खर्चा किया जाता है या फिर जिसका बेनिफिट लंबे टाइम पीरियड तक मिलता है। अब एग्जाम्पल के तौर पे लेट सपोज मैंने जो है एक मशीनरी ली, मशीन मैंने ली वो थी आपकी फिफ्टीन लाख रुपीज़ की, ठीक है, मशीन मैंने ली फिफ्टीन लाख रुपीज़ की, लेकिन उसको लाने में, खरीदने में, मतलब क-, इसकी कॉस्ट के अलावा जो मुझे खर्चा हुआ वो आया टू लाख रुपीज़ का, टू लाख रुपीज़ का। तो क्या मैं सिर्फ फिक्स्ड एसेट की जो वैल्यू है that is fifteen lakh rupees, सिर्फ उसको CAPITAL EXPENDITURE incurred, अ, जो हुआ है, अ, एक उसको मैं सिर्फ CAPITAL EXPENDITURE समझ के चलूँगी, मान के चलूँगी, या फिर जो टू लाख रुपीज़ मैंने उस पर एक्स्ट्रा लगाए हैं फॉर एनीथिंग, उसको एक्वायर करने के लिए, उसको जो है एक्वायर करने के लिए और अपने पास जो है स्टार्ट करने के लिए, तो क्या उसको भी हम CAPITAL EXPENDITURE मानेंगे? तो ऑब्वियसली कोई भी खर्चा अगर आपने किया है जो कि आपका फिक्स्ड एसेट को एक्वायर करने के लिए हुआ है, चाहे कॉस्ट हो या उसके अलावा कोई और खर्चा हुआ हो, इंस्टॉलेशन में हुआ हो, उसको, अ, लेके आने में हुआ हो, everything, each and every penny rupees will be treated as your CAPITAL EXPENDITURE. Okay, ठीक है, सच एज यहाँ पे आपका फिक्स्ड एसेट हो या लैंड बिल्डिंग हो, प्लांट एंड मशीनरी हो, फर्नीचर फिक्शंस हो, ऑफिस इक्विपमेंट्स हो, कॉपीराइट हो, एटसेट्रा, इन सबको सिर्फ खरीदने का नहीं बल्कि इसको जो है एक्वायर करने के लिए कोई भी आपका EXPENDITURE हुआ है, you will treated as capital expenditure. Okay, अब यहाँ पे सिर्फ नॉट जब not just purchase price but also expenses जो कि इससे एक्वायरिंग से कनेक्शन में है उसको भी आप जो है ट्रीट करोगे as a capital expenditure. Okay, कोई भी EXPENDITURE जो कि इंकर्ड हुआ है फिक्स्ड एसेट पे, उसको आप जो है, एक तरीके से कहोगे ऐसा आपका CAPITAL EXPENDITURE कब, या तो आपने एक्सपेंशन के लिए लिया हो, जैसे आपने फिक्स्ड एसेट लिया, बिजनेस एक्सपेंशन करना है तब लिया हो, या फिर आपको जो है फिक्स्ड एसेट की ना लाइफ सस्टेन करनी है, उसकी लाइफ बढ़ानी है तो उसके लिए कुछ खर्चा किया गया हो, या फिर रिवेन्यू अर्निंग कैपेसिटी बढ़ाने के लिए उसमें कुछ इंप्रूवमेंट कराई गई हो, तो वो सारे ट्रीट किए जाएँगे एज एन CAPITAL EXPENDITURE। यहाँ पे इंप्रूवमेंट जो होता है in the revenue earning capacity वो कब होता है, जैसे कि आपने कुछ उस पर खर्चा किया, मशीनरी पे खर्चा किया जिसके कारण आपकी प्रोडक्शन कैपेसिटी बढ़ गई है, या फिर आपका जो है कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन कम हो गया है, या फिर आपका जो है सेल बढ़ गया है आपकी फर्म का। इसका मतलब क्या है, लेट सपोज आपके पास एक मशीनरी, मशीनरी थी, ठीक है, अब मशीनरी थी, टेक्नोलॉजिकली थी, उसमें कुछ सॉफ्टवेयर वगैरह डलते थे। अब किसी ने आपको बताया कि यार इसकी जगह ना ये सॉफ्टवेयर डलवा ले, इससे क्या होगा ना तेरी कॉस्ट भी कम आएगी, ठीक है, मशीन है उसमें सॉफ्टवेयर डल के कुछ काम होता है, समथिंग लाइक that, ठीक है, तो इसमें तुम, अ, ये डलवा लो, इससे कॉस्ट भी कम आएगी और जो है प्रोडक्शन कैपेसिटी भी बढ़ जाएगी। तो ये खर्चा भी आपका आप क्या कहलाया जाएगा, CAPITAL EXPENDITURE, क्योंकि इस तरीके के जितने भी सॉफ्टवेयर होते हैं वो भी एक बड़े अमाउंट पे आपको मिलते हैं, छोटे अमाउंट पे नहीं मिलते, बल्कि वो भी आपका, अ, किडनी का कॉस्ट आपका बन जाता होगा उसमें, तो वो इतना महँगे मिल जाते हैं। Cost of experiments, let suppose जैसे कि कोरोना वाइ-, अ, कोरोना वायरस के टाइम पे जो है आपकी वैक्सीनेशन, वैक्सीनेशन के लिए बहुत सारे रिसर्च हो रही थी, बहुत सारे जो है आपके एक्सपेरिमेंट्स हो रहे थे। सो, जिस भी कंपनी ने, जैसे कि कोविशील्ड वाली ने या कोवैक्सीन वाली ने, जिस भी कंपनी ने उसको बनाया, एक बहुत सारे EXPENDITURE किए, कुछ एक्सपेंडिचर्स फेल हुए, कुछ, कुछ expen-, अ, experiment, sorry not expenditure, कुछ एक्सपेरिमेंट्स फेल हुए, कुछ पास हो गए। देखिए जो फेल हो गए वो तो फेल हो गए, वो आपके डेफर्ड रेवेन्यू EXPENDITURE में जाएँगे जिसको आप दो से तीन साल के अंदर निपटा करके ख़त्म कर दोगे। बट वहीं पे जो एक्सपेरिमेंट्स आपके क्लियर हो गए, जो कि एक्चुअली में पास हो गए या फिर जिनका कोई रिजल्ट निकल के आ गया और उससे आपने कुछ नया प्रोडक्ट बना लिया और उसको अब आप मार्केट में बेच रहे हो, तो ऑब्वियसली आपने उसके पूरे एक्सपेरिमेंट में बहुत ज़्यादा खर्चा किया होगा, ऐसे टुन्नू मुन्नू से छोटे मोटे कुछ खर्चे नहीं होंगे बल्कि बहुत बड़ा खर्चा हुआ होगा। सो, ऐसा EXPENDITURE पे किया गया खर्च, एक्स, अ, एक्सपेरिमेंट्स पे किया गया खर्चा भी आप एक तरीके से CAPITAL EXPENDITURE के तौर पे ट्रीट करोगे, but only when that experiment जो है वो सही हुआ है, वो एक्सपेरिमेंट आपका कामयाब हुआ है, सक्सेसफुल हुआ है, ठीक है। So the cost of experiment which are not successful, जो आपके एक्सपेरिमेंट सक्सेसफुल नहीं हुए हैं उसको आप CAPITAL EXPENDITURE की तरह ट्रीट नहीं करोगे।
वो आपका रिवेन्यू EXPENDITURE रहेगा, डेफर्ड रिवेन्यू EXPENDITURE रहेगा, जिसको राइट ऑफ कर दिया जाएगा दो से तीन साल में, ठीक है। This is deferred revenue expenditure, please note this, deferred revenue expenditure. Legal charges आपने कुछ लिए हैं in the connection with acquiring और defending suit for protection fix, protecting fix asset rights etcetera. कई बार होता है कुछ ना कुछ आपके जो है, अ, केसेस हो जाते हैं किसी पार्टी के साथ, काउंटर पार्टी के साथ, तो आपने केस लड़ने के लिए लॉयर को पैसा दिया होगा, लीगल फीस दी होगी, ठीक है। अब वो ल-, जो केसेस हैं वो ऐसे केसेस हैं जो कि आपके फिक्स्ड एसेट से रिलेटेड है, फिक्स्ड एसेट्स के एक्वायरिंग से रिलेटेड है, या फिर आपके राइट को प्रोटेक्ट करने से रिलेटेड है। तो इस अकॉर्ड, इसके बेस पे दिए गए आपके लीगल चार्जेस भी आप CAPITAL EXPENDITURE की तरह ट्रीट कर सकते हो। Okay, so that is it for today guys. I hope you understood this topic. Let's see you in the next video. Till then, take care of yourself and take care of your health. Bye.